रौनी और जरीना स्क्रूवाला ये दो नाम ये अकेले ही चल पड़े थे जाने बे मन्जिल मगर लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया हिम्मत थी अपनी खुली आँखों से नामुम्किन लगते हुए ख्वाब देखने की कुछ ने कहा शायद होना पाएगा मगर ये देड़ अक्षर आग जैसे नहीं अगर जाग जाएं तो आग हैं बिल्कुल सही कहा गया है इस परिवार के लिए इन देड़ अक्षरों से बने हम इन देड़ अक्षरों से बने तुम और इन ही देड़ अक्षरों से बना ये स्वदेश परिवार स्वच्छ भारत सशक्त भारत समरुद्ध भारत की मशाल लिये हुए पिछले कई वर्षों से तत पर है स्वदेश फाउंडेशन हजारों गाउं आसियों के घर बसे, बच्चों को शिक्षा का लाब मिला, बेटियों ने सफलताओं की राहें चुने, आदिवासियों के घरों में भी उम्मीदों की रोशनिया जली, पीने को और स्वस्त जीवन जीने को पानी मिला, खेत खलियान लहराने लगे, महिलाओं न शेहरों से युवा अपने अपने घर को आए, सिर्फ इंसानी नहीं पर पेड, पौधे, पज्वी, पक्षियां भी मुस्कुराए, ये सफर आसा बिल्कुल नहीं था, और इस साल तो जैसे मुसीबतों के सहलाप का सामना करना पड़ा है, करोना महामारी और हाली में आये और सेवा में डटे रहे, रुके न तू, ठके न तू, जुके न तू, थमे न तू, सदा चले, ठके न तू, रुके न तू, जुके न तू, फाउंडर्स की दुरदरशिता रही, स्वधेश के इस मिशन में कई समर्थों का सहयोग भी रहा, पर इस फाउंडेशन के असली नायक है, यहां काम करते हुए कर्मचारी.